इसमें हम राकेश तिकैट के साथ हैं ये दो दिन गुजरात रहकर के आए हैं और वहां के उससे पहले ये अलवर गये थे वहां पे इनके कार पर हमला भी हुपा, उसको लेकर के हम बात करेंगे. जो अलवर में हमला हुआ था क्या आपकी गाड़ी को टारगेट किया घ्या थ तेवे उनकी उनको ठीक करेंगे उनको का आगेन बच्चुपक केस नहीं करना इनकी क्लास लेनी है वह समको इनकी क्या विचारदार परिवर्तन करना आंदोलन कारी हैं जिसने इतने बड़े सेयुक्त मोर्चे के काफिले पर हमला करा तो यह अंदोलन कारी तो है और देश में हमेशा अंदोलन आंदोलन का दो जिन्दा रहना चाहिए उनको दबलाणाने चीसे उनकी विचारधाना दूसरे विचारधार को परिवर्त नकरेंगे वाख वनाने कर सकती महां कोई भूब नहीं सबस impetusтесь में अपको पूरे देश में नटाना लागता हो वहां के अलग नियम कादुकानून हो तो पासपोर्ट लेकर गए को बीड की रिपोर्ट लेकर तस्तावज गुजरात में एक किसानेता को गिरफतार भी कर लिया गया था युद्णवेर सुझ और प्रेश के बीच में से उठा कर लेका ग अगर गुजरात में उस टाइम पर आंदोलन हो जाता तो आज ये पूरे देश में पैर नहीं पसाते गुजरात से ताकत लेका पूरे देश में राज करना चालते हैं ऐसा नहीं हो अभी क्या एक तारीक को बहुत बड़ी कॉल आप लोगो ने दी है संसत कूच का एक तारीक क करेंगे क्या करना है तक पाइब करेंगे क्या इरादा है जानल मैं कैसे कूछ करेंगे कहां से का पता कैसे जाएगे पहले एक महिना पहले नहीं बताने और यह इनका मातमा हैं मातमा गांदी की तके निकल जाएगी फिए का गोदामों का घहरा हुआ था यूपी में कहीं दे रहे हैं यहां पर डानी के गोदाम बन रहे हैं तो एक दिन वाएगा कि गोदाम सब तुटेंगे दरातर होगा इनके जो ही इत कंगरीट पत्थर होंगे उसके किसानों के छपर बनेंगे जब देश को आजाती भी लगी बहुत दो शुक्रिया आपका